हर रोज़ सुबह सुबह नाश्ते के समय सोचना पड़ता है कि आज नाश्ते में क्या बनाए। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आधे कप सूजी से बना बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, जो कि हमने सिर्फ चार चम्मच ऑयल से बना के तैयार किया है और नाश्ता बहुत ही मज़ेदार बना है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस पे पैन रखा है और मैं इसमें ले रही हूँ एक कप पानी। साथ में ही हम इसमें ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच रेड चिली फ्लेक्स। पानी में एक उबाल आने का वेट करेंगे। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और आधा कप हम सूजी ऐड करेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और हम सूजी को अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। सूजी जब तक पूरा पानी ऑब्जॉर्ब न कर ले तब तक हमें इसे चलाते हुए पका लेना है। तो सूजी ने जो पूरा पानी सोख कर लिया है, अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इसे हम कवर करके ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इसे हमें कवर करके ही ठंडा करना है। अब हम कुछ मसाले बनाकर तैयार करेंगे। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक छोटी चम्मच धनिया, आधी छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच सौंफ, चार से पाँच काली मिर्च के दाने। इसे हम दरदरा सा कूट लेंगे, बहुत फाइन नहीं कूटना है। तो मसाले को मैंने कूट लिया है। अब हम स्टफिंग तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने गैस पे पैन रखा है। एक बड़े चम्मच ऑयल ऐड करेंगे, आधे इंच अदरक जिसे मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है, तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और जो मसाले हमने अभी कूट के रखे हैं उसे ऐड कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे जिससे कि मसाले जो हैं जले नहीं और इसे हम दो मिनट तक भून लेंगे जिससे कि मसाले जो है उसका कच्चापन निकल जाए। मसाले को मैंने दो मिनट तक चलाते हुए भून लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को चलाते हुए हम सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। तीन से चार मिनट प्याज को भूनेंगे तो प्याज जो है बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। तो प्याज जो है अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे, यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज के आलू को बॉईल करके मैश करके ले लिया है। साथ में ही ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अच्छे से चलाते हुए सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। तो ये हमारी जो आलू की चटपटी सी स्टफिंग है बनके तैयार हो गई है। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए साइड में रखेंगे। और अब सूजी को देख लेंगे। सूजी जो है ठंडा हो चुका है, ये हल्का गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। इसे हम थाली में ट्रांसफ़र करेंगे। एक छोटी चम्मच ऑयल ऐड करेंगे और अच्छे से इसे हम आटे के जैसा मसलते हुए गूंथ लेंगे। अच्छे से आटे के जैसा मसलते हुए गूंथ लेंगे तो नाश्ता जो है एकदम परफेक्ट बनेगा, इसमें कोई भी क्रैक्स नहीं आएंगे। तो सूजी को मैंने अच्छे से मसलते हुए गूंथ लिया है, बिल्कुल सॉफ्ट डो के जैसा बनके तैयार हो गया है। अब हम छोटा सा बॉल लेंगे पूड़ी के साइज का और इस तरह से हाथों पे रोल करेंगे।
और जो हमने आलू की स्टफिंग बनाई है, उसका हम छोटा सा बॉल बनाएँगे, बीच में रखेंगे और इसे हम चारों तरफ़ से उठाते हुए कवर कर लेंगे और फिर अच्छे से इसे घुमाते हुए हम रोल कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट ये बन के तैयार है, बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं है। अब हम इसी तरह से एक एक करके सभी बॉल्स जो है बना के तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दूसरा भी बना के तैयार कर लिया है और इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये जो नाश्ता है बहुत ही टेस्टी और चटपटा बन के तैयार होता है और ऑयल मसाले तो इसमें बहुत ही कम यूज़ किए गए हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे तीन बॉल्स बना लिए हैं। अब हम स्टीम करेंगे। इसके लिए मैंने पानी गर्म होने को रख दिया है और कोई भी जाली वाला प्लेट या थाली हो उसे इस तरह से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और बनाए हुए बॉल को हम इस पे रखेंगे और इसे हम 15 मिनट के लिए कवर करके पका लेंगे। 15 मिनट के बाद से हम चेक करेंगे तो ये जो है बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। जब ये ठंडा होगा तो हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने गैस पे पैन रखा है, दो छोटी चम्मच ऑयल, आधी छोटी चम्मच जीरा, छोटी चौथाई चम्मच रेड चिली फ्लेक्स। इससे देखने में कलर बहुत अच्छा दिखेगा। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया अच्छे से चलाते हुए पैन में चारों तरफ़ से हम इसे फैला लेंगे, जिससे कि ये जो तड़का है सभी पे अच्छे से कोट हो जाए और फिर दोनों साइड से पलटते हुए हम इसे दो दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से जो हमारा नाश्ता है इसके ऊपर तड़के की कोटिंग हो जाएगी तो ये देखने में बहुत ही मज़ेदार दिखता है। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम चलते हैं सर्व करने के प्रोसेस में। तो फ्रेंड्स, इतना ये चटपटा नाश्ता जो बनता है कि अगर आप इसे एक बार बनाएँगे तो बार बार बनाने का मन चाहेगा और आप इसे अपने मनपसंद सॉस चटनी के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी होता है। तो आज की जो हमारी रेसिपी है आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। साथ ही वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें।